Hey guys welcome back to my channel and welcome back to the another video आज की वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ रक्षा, बंधन, कम, इद, लोग, विद आउटफिट, प्लास, सिंपल हेर स्टाइल यह तीनों चीजे जो है काफि सिंपल और सूबर है जो मैंने क्रियेट की है और मैं आप लोगों से स्टेप बाइ स्टेप शेयर करने वाली हूँगी है मैंने कैसे क्रियेट किया है अगर वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर दीजेगा चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और शेयर कर दीजेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस सबसे पहले मेक अप स्टार्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे खा दी नरिशिंग क्रीम ली है सैंडल वोड की है यह मैंने अमजान से परचेस की थी यह काफी अच्छी क्रीम है यह dry and oily skin के लए तो लिए काफी सादा अच्छी है हमको कोई भी makeup स्टार्ट करने से पहले सबसे हमें उसको एक base create करना होता है तभी जो हमारा जो make-up होता है वो patchy नहीं लगता cake ही नहीं लगता है तीसरा मैं यहां पर फांडेशन के लिए कोई फांडेशन नहीं ले रही हूँ, यहां पर मैं कलर एसंस की स्टिक का इस्तिमाल कर रही हूँ, यह कुछ इस तरह से फिनिश में है, यह काफी अच्छा बेच शेड है, इसका रिव्यू मैं अपनी लास्ट वीडियो में कर चुक बहुत हलके हातों से फेस्ट पे नहीं लेघाना है, यह है काफी पंस्तिक में और काफी अच्छा पेस पे लग जाता है, यह मैं यह काफी कोन्टिटी में नहीं लगाओंगी मैं बेसिकली नहीं हाइलाइट करने इससे मैं highlight कर रही हूँ, इसके लिए मुझे कोई extra brush की भी requirement नहीं है, तो जो है, अगर आप चाहे, इसको आप एक बार purchase करके देख सकते हैं, इसको जो है, मैं 10 out of 10 दूंगे, और इसको मैं काफी time से use कर रही हूँ, और इसको मैं अपने काफी videos में भी review कर चुकी हूँ, इसको मैं यहां पर blue heaven का sapphire, जो है, loose powder use कर रही हूँ, आप जो है, कोई compact powder पी use कर सकते हैं, यहां पर make-up को set करने के लिए loose powder में लगा रही हूँ, यहां बार बाहर बाहर इसले देख रही हूँ, क्योंकि मुझे मेरी balcony के बाहर बंदर दिख रहे थे, तो मैं डर रही थी कहीं वो अंधर ना आ जाए, अब मैंने अच्छे तरीके से जो है cover कर लिया है, अब मैं अपनी जो eyebrows को जो है fill करूंगे, उसके लिए मैंने एक eyeshadow palette से black color pick किया है, उससे जो है मैं अपनी eyebrows जो है fill कर लूँगी, यूजिली जो मैं eyebrow pencil का इस्तिमाल करती हूँ, लेकिन इस वार जो है मैंने इसको try किया है, अब मैंने जो है blue heaven का eyeshadow palette लिया है, ये काफी अच्छा eyeshadow palette नहीं है, इससे जो है fallout काफी, काफी तो नहीं थोड़ा बहुत fallout होता है, तो मैंने इससे जो एक mustard सा color pick किया है, और इससे जो मैं अपनी crease line पे मैं लगाऊंगी, जब तक मुझे pigmentation नहीं मिलती है, मुझे काफी dark नहीं लगाना है, हलका ही लगाना है, तो मैं इसको जो है, एक flat brush की help से जो है, इसको अच्छी तरीके से blend कर ले रही हूँ, अब मैंने तूसरे purple shade लिया है, उसको मैं नीचे अपनी lower line मैं लगाऊंगी, देखी, इसमें fallout हुआ है, तो इसमें थोड़ी सी fallout की problem होती है, जो मैंने clean कर लिया है, मैंने दोनों eyes लगा लिया, अब मैं lower eyes पे, जो है, ये ADS का मेरे पास color pencil है, इसका मैंने 12 set मंगवाया था, ये भी काफी अच्छा है low budget में, अब मैं जो है, पुरे काफी मक्खन की तरह आँखों पे लग जाता है, अब देखें किती smoothly मैं लगा रही हूँ, जिन लोगों को wing eyeliner लगाना नहीं आता है, या normal eyeliner भी नहीं लगाना आता है, उन लोगों के लिए eyeliner काफी अच्छा है, इसकी cost 200 से 200 के बीच में होगी, अब मैं या पे जो है false lashes लगा नहीं आता है, मैं जसे try कर रही थी, आप चाहे step को skip कर सकते हो, यह जरूरी नहीं है कि आपको लगाना है, मैं जसे try कर रही थी, तो मैंने फिर इसको जो है लगाया है, यह भी मैंने amazon से 12 set मंगवाए थे, काफी easily लग गए थे, मुझे लग रहा था, नहीं लगेंगे, अब दिखेगा, अब मैंने यहाँ पर लगमी का यहाँ पर एक pink shade लिया है, क्योंकि मेरे अपने कुर्ता देखा है, पिंक शेड, काफी सारे कलर सा मेरे कुर्टे में, तो मैंने पिंक शेड जो है यहाँ पर लगाया है, अब आती है बात hairstyle के हैरस्टाइल के लिए, अब आप जो तर्व आपको टाइटली फोल्ड करना है, देखे मैं इस को कितनी तärीज तारीके से फोल्ड कर रहा हूं, फोल्ड करते जाना है पीछे तक उसके बाद आपको एक पिन के हैल्प से इसको सिक्यॉर कर लेना है, इसको देखे मैं लगारी है हूं आप secure कर लीजे, इसी तरीके से आप जो है jeब तक आपके कीन के पास तक के जितने बाल है आपको same process से जो है आपको इसी तरीके से बालों को ले के tight ऐसे ट्विस्ट करते हुए बालों को काफी simple और easily आप इसको कोई भी carry कर सकता है देखें कितना प्यारा लग रहा और कितनी जल्दी बन जाने वाला है रक्षा बंदन और एद के लिए काफी परफेक्ट है एरिंग्स के लिए मैं यहाँ पे औरेंज कलर के एरिंग्स ले रही हूँ तो guys this is my final look तो guys I hope आज का look आप लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया है तो एक पर try जरूर कीचेगा मुझे comment box में जरूर बताईएगा आप वीडियो को like कर दीजेगा चानल को subscribe कर दीजेगा मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए घर पे रहें सेफ रहें गुड़ बाय टेक केर